हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने shashidesigns यूट्यूब चैनल में। तो देखिए आज फिर एक न्यू Neck Design की वीडियो लेकर आए हैं। तो ये डिज़ाइन बनाने के लिए देखिए हमने कुर्ती ली है और इसका तीरा 6.5 इंच का कटा हुआ है। और देखिए अब मैंने फ्यूज़ पेपर लिया है और ये डबल फोल्ड है, तो इसकी चौड़ाई 4 इंच है और इसकी लंबाई 7.5 इंच है। तो देखिए यहाँ पर हम सबसे पहले 3 इंच पर निशान लगाएंगे, उसके बाद हम नीचे की साइड 6.5 इंच पर निशान लगाएंगे और देखिए फिर ऐसे इन दोनों निशानों को मिला लेंगे। ये देखिए तो हमने ऐसे मिला लिया है। अब 3 इंच पर हम ऐसे निशान लगाएंगे और इसको भी यहाँ से मिला लेंगे। तो देखिए इन दोनों को ऐसे मिला लेंगे और अब इसकी कटिंग करेंगे। तो देखिए जो भी एक्स्ट्रा है उसको यहाँ से कट कर देंगे। तो देखिए इस प्रकार हमारे नेक का जो पैटर्न है ये कट गया है और अब इसको हम फैब्रिक पर लगाएंगे। तो देखिए प्रेस की सहायता से ना इसको अच्छे से चिपका लेंगे और अब यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे। तो देखिए कपड़े को ऊपर की साइड मोड़ते जाना है और यहाँ पर सिलाई करते जाना है। ये देखिए तो ऐसे ही बिल्कुल कपड़े को ऊपर की साइड मोड़ते जाएंगे और सिलाई करते जाएंगे। तो देखिए ये यहाँ पर अटैच हो गया है और अब जो एक्स्ट्रा है उसको हम यहाँ से कट कर देंगे। और देखिए यहाँ पर हम मिड पॉइंट का निशान लगाएंगे। और अब एक और पट्टी ली है जिसकी चौड़ाई 3 इंच है और इसकी लंबाई भी 3 इंच है। तो देखिए इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और बीच में से कट कर देंगे। तो देखिए इसके हमने टुकड़े कर लिए हैं और अब हम यहाँ पर लेस लगाएंगे। तो देखिए लेस को ऐसे रखना है और यहाँ पर सिलाई करते जाना है। तो देखिए फ्रेंड्स ऐसे ही डिज़ाइन देखने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहना और ये डिज़ाइन आप सभी को कैसा लगेगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। तो देखिए एक साइड से हमने सिलाई लगा दी है, अब दूसरी साइड से भी सिलाई लगाएंगे। तो देखिए ऐसे ही सिलाई करने के बाद हमारी ये लाइन है ये भी कंप्लीट हो गई है। और अब जो एक्स्ट्रा है उसको यहाँ से कट कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर लेस लग गई है। अब हमने दूसरी पट्टी ली है, इसको इसके ऊपर ऐसे रखेंगे और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। ये देखिए तो एक साइड से सिलाई लगा दी है, अब दूसरी साइड से भी हम ऐसे ही करेंगे। ये देखिए तो दूसरी साइड से भी हम सिलाई लगाएंगे। तो देखिए दोनों साइड से हमने सिलाई लगा दी है और अब यहाँ से भी हम इसको लॉक कर देंगे। तो देखिए अब किसी भी नुकीली चीज़ की सहायता से ना हम इसको सीधा करेंगे। ये देखिए तो ये मैंने इसको सीधा कर लिया है और ये सीधा करने के बाद जो एक्स्ट्रा है उसको हमने कट कर दिया है। और अब इसको प्रेस की सहायता से ना अच्छे से सही कर लेंगे। और देखिए अब जो हमारा नेक है उसको हम कुर्ती पर अटैच करेंगे और जो ये पट्टी है इसको हम मिड पॉइंट में रखेंगे। तो देखिए यहाँ पर सिलाई करते आना है और ये जो हमारी पट्टी है इसको हम मिड पॉइंट में रखेंगे और फिर यहाँ पर सिलाई करेंगे। ये देखिए तो यहाँ पर इसको मिड पॉइंट में रखना है और फिर सिलाई करनी है।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन आप सभी को कैसा लगेगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अवश्य बताना। और देखिए अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको ना हम यहाँ से कट कर लेंगे और ये फिर देखिए इसको ऐसे पलटेंगे। तो पलटने के बाद ये कुछ इस प्रकार का बनेगा। और देखिए अब मैंने एक और कपड़ा लिया है जिसकी चौड़ाई आठ इंच की है और इसकी लंबाई नाइन पॉइंट फाइव इंच की है। तो देखिए इसकी किनारी पर से ना हम बिल्कुल बारीक सा ऐसे मोड़ेंगे और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। तो देखिए बारीक सा मोड़ते जाएंगे और यहाँ पर सिलाई करते जाएंगे। तो हमने अब अपनी इस लाइन को पूरा करेंगे। ये देखिए तो यहाँ पर सिलाई लग गई है। अब हम दूसरी साइड से भी बिल्कुल ऐसा ही करेंगे, जैसे हमने एक साइड से मोड़ा है उसी के समान हमने दूसरी साइड से भी मोड़ा है। और देखिए अब लेस ली है और इस लेस को इसकी किनारे पर लगाएंगे। तो देखिए इसके किनारे के ऊपर ऐसे रखेंगे और यहाँ पर फिर सिलाई करते जाएंगे। ये देखिए तो यहाँ पर भी हमने सिलाई लगा दी है। और देखिए अब इस कपड़े को यहाँ पर ऐसे रखेंगे और एक समान ऐसे छोटी-छोटी चुन्नटें डालते जाएंगे और बिल्कुल मिड पॉइंट में हम इसको लगाएंगे। ये देखिए तो ऐसे इसको लगाएंगे और फिर यहाँ से इसको ऐसे मोड़ देंगे। तो देखिए जो एक्स्ट्रा है उसको हमने कट कर दिया है और इसको यहाँ पर ऐसे मोड़ेंगे और यहाँ पर अब हम सिलाई लगाएंगे। तो देखिए अब हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। ये देखिए तो एक के बाद हम दोबारा यहाँ पर सिलाई लगाएंगे ताकि ये यहाँ पर अच्छे से लॉक हो जाए और यहाँ से उधड़े नहीं। ये देखिए तो यहाँ पर सिलाई लग गई है। अब जो हमारा कोना बना है उसके ऊपर से हम इसको ऐसे लेंगे कपड़े को और यहाँ पर फिर से एक छोटी-छोटी चुन्नटें डालेंगे। तो देखिए इसको हम चाहे तो ऊपर की साइड भी मोड़ सकते हैं चुन्नटे को और या फिर हम नीचे की साइड भी मोड़ सकते हैं। तो देखिए इसको मैं ऊपर की साइड मोड़ रही हूँ। ये देखिए तो ऊपर की साइड हम ऐसे मोड़ते जाएंगे और यहाँ पर अब जो दूसरी साइड है उस पर भी हम बिल्कुल ऐसे ही लगाएंगे। तो देखिए जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको अब कट कर देते हैं। तो एक साइड से लग गई है और दूसरी साइड से भी हम इसी के अनुसार लगाएंगे। तो देखिए बिल्कुल इसके एक समान रखते हुए और यहाँ पर सिलाई करेंगे। तो हमने यहाँ पर भी सिलाई लगा दी है और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कट कर दिया है। ये देखिए तो ये हमारा नेक का डिज़ाइन है, ये कुछ इस प्रकार का बनेगा। तो देखिए यहाँ से तो सिलाई लग गई है। अब जो ऊपर की साइड वाला हिस्सा है यहाँ पर भी हम सिलाई लगाएंगे। तो देखिए एक बार यहाँ से भी हम सिलाई लगाते हैं। तो यहाँ से हमने सिलाई लगा दी है और जो दूसरी वाली साइड है वहाँ पर भी हम ऐसे ही सिलाई लगाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स ये डिज़ाइन बनाने में काफ़ी आसान है और पहनने में उतना ही अच्छा लगता है, तो आप इन्हें अपने लिए Try कर सकते हैं। ये देखिए तो यहाँ पर भी हम सिलाई लगाएंगे। तो ये बिल्कुल यूनिक डिज़ाइन है, आप इन्हें अवश्य Try कर सकते हैं। तो, तो देखिए ये डिज़ाइन आप सभी को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.